नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Terrace Gardening में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि हम अपने Grow bags me mitti किस प्रकार भरें जिससे कि हमारे पौधे अच्छी तरह से चलें। इससे पहले अगर आप सभी मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। तो दोस्तों, हमें अपने Grow bag में नीचे एक लेयर सूखी पत्तियों की या हरी पत्तियों की, जैसी भी पत्तियां आपके पास अवेलेबल हों, उससे एक लेयर आप अपने Grow bag में डाल दें, दो से तीन इंच मोटी, ताकि जो ड्रेनेज होल है वो उन पत्तियों से ढकी रहे और हमारे मिट्टी जो है हम डालें उसके ऊपर तो मिट्टी से ड्रेनेज होल ब्लॉक ना हो और ओवर वाटर जो है वो ईजिली निकल जाए। उसके बाद दोस्तों हमें उसमें एक छः से सात इंची या आधी Grow bag को मिट्टी से भरना है। दोस्तों, हमारे पौधों के लिए जो मिट्टी हम Grow bags में भरते हैं वो उसकी ग्रोथ, हमारी पूरे पौधे की ग्रोथ उसी पे डिपेंड करती है। चूँकि हम ज़मीन में नहीं लगा रहे हैं पौधे, Grow bags में लगा रहे हैं, लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ हमारे पौधे चलते हैं। तो जितनी अच्छी मिट्टी होगी और जितना अच्छा Grow bag में आपने उसे न्यूट्रिएंट्स दे रखा होगा, उसी हिसाब से आपके पौधे चलेंगे। तो मिट्टी के लिए आपको थर्टी परसेंट वर्मी कंपोस्ट या cow dung compost, twenty percent cocopeat और फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल का मिक्स करके आपको Grow bag में भरना है। और आधा Grow bag भर जाने के बाद आप अपने गार्डन से या फिर जहाँ से भी कहीं से आपको सूखी पत्तियाँ या हरी जो भी आपके गार्डन से निकली हुई वेस्ट पौधे हैं उन्हें आप इसमें डाल लें और दोबारा से उसे मिट्टी से ढक दें। इससे होता क्या है दोस्तों कि जब हम इसमें वाटर देते हैं, वाटरिंग करते हैं मिट्टी में, तो ये पौधों जो पत्तियां हैं ये गलती हैं और इनसे जो न्यूट्रिएंट्स निकलते हैं वो हमारे पौधे की जड़ों को डायरेक्ट मिलते हैं। तो हमारे पौधे जो हैं वो उनकी ओवरऑल ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। इसके ऊपर से हम तो कंपोस्ट और, और अच्छे अच्छे खाद देते रहते हैं, पर ऊपर से खाद देने के अलावा मिट्टी की जो न्यूट्रिएंट्स होती हैं वो पौधों की जड़ों के लिए सबसे ज़्यादा लाभदायक होती हैं। तो इस प्रकार दोस्तों जो मिट्टी हमारी पौधे की जड़ें जो मिट्टी से न्यूट्रिएंट्स लेंगी, जो न्यूट्रिएंट्स मिट्टी में मिले होंगे बीच में नीचे, जब पौधे की जड़ें नीचे जाएंगी और उन्हें न्यूट्रिएंट्स मिलेगा तो उसका विकास, ग्रोथ बहुत अच्छी होगी और उसमें हमेशा फल आते रहेंगे, बनते रहेंगे, उसके फूल झड़ेंगे नहीं। तो दोस्तों और एक और ख़ास बात कि दोस्तों गमले Grow bags को मिट्टी एकदम ऊपर तक भरे, क्योंकि जब हम इसमें वाटरिंग करते हैं पौधे लगाने के बाद तो शुरू शुरू में भरी हुई मिट्टी फूली हुई होती है तो वो भर तो पूरा जाता है, पर जब वाटरिंग करते हैं तो मिट्टी नीचे बैठ जाती है। तो ऊपर तक भरें और एक से दो बार के वाटरिंग में एक दो से तीन इंच चार इंच तक नीचे आपकी मिट्टी चली जाती है, तो सफिशिएंट होता है उतना। तो इस प्रकार अगर आप Grow bag अपना भरते हैं दोस्तों तो आप सालों साल अपने पौधों पे फूल और फल ले सकते हैं बहुत ही कम केयर के साथ। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।